Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ सफ़ेद चने। सफ़ेद चने बनाने के लिए मैंने दो कटोरी सफ़ेद चने लिए हैं, जिनको मैंने रात को पानी में भिगो के रखा था। सुबह उसे अच्छे से वॉश करके मैंने कुकर में डाल दिया है। इसके साथ मैंने चार कटोरी पानी डाला है और इसके बाद इसको अच्छा सा कलर देने के लिए मैं इसमें पत्ती डालूँगी। पत्ती को आप एक पोटली बना के डालेंगे, जिससे कि इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आपके पास पत्ती यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें सूखा आंवला डाल सकते हैं। ये मैंने एक पोटली बनाई है जिसको मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद इसमें मैं नमक डालूँगी। नमक मैंने एक चम्मच डाला है और उसके बाद मैं इसमें ऑयल डालूँगी। ऑयल डालने की वजह यही है कि कुकर के बाहर जब पानी आ जाता है तो उससे आपका कुकर जो है गंदा हो जाता है। इससे क्या होगा कि आपका जो कुकर है वो बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। कुकर बंद करके आप इसे गैस पे चढ़ा दीजिए। गैस पे जब एक सीटी आ जाएगी तो आप इसका फ्लेम लो कर दीजिए और आधे घंटे के लिए इसको आप उबालिए। तड़का लगाने के लिए मैंने इसमें दो प्याज लिए हैं, दो टमाटर लिए हैं, दो हरी मिर्ची ली है, छः सात कलियाँ लहसुन के लिए हैं, थोड़ा सा अदरक लिया है। प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक के साथ में खड़े मसाले डाल के मिक्सी में पीस लूँगी। टमाटर मैं अलग से पीसूँगी। खड़े मसालों में मैंने तेज़ पत्ता लिया है, सूखी एक लाल मिर्च ली है, लौंग लिया है, काली मिर्च ली है, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और थोड़ी सी जावित्री ली है। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले हम तेल गरम करेंगे। तेल में हम सबसे पहले डालेंगे सूखी लाल मिर्च और उसके बाद तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता डालने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा ज़ीरा डाला है। ज़ीरा तड़कने के बाद इसमें जो मैंने मिक्सर बनाया था प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का और खड़े मसालों का, वो मैं इसमें डाल दूँगी। इसमें ये मसाले डालने के बाद इसको आप थोड़ा सा भूनिए, जिससे जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, ब्राउन होने के बाद ही इसमें हम कोई मसाला डालेंगे। मसाला भुनने के बाद देखिए ये इस कलर का हो गया है। अब इसमें मैं थोड़ी सी देगी मिर्च डालूँगी और थोड़ी सी हल्दी डालूँगी। देगी मिर्च मैं इसमें सिर्फ एक चम्मच डालूँगी और थोड़ी सी थोड़ी सी बिल्कुल हल्दी डालेंगे। वो इस वजह से क्योंकि हमें इसका कलर जो है ब्राउन चाहिए, येलो नहीं चाहिए, तो सिर्फ हल्दी थोड़ी सी डालनी है और एक चम्मच देगी मिर्च डालना है। देगी मिर्च से सिर्फ फ्लेवर आएगा, इसका रंग ज़्यादा चेंज नहीं होगा, हल्का सा फ्लेवर आएगा। थोड़ी सी लाल मिर्ची का फ्लेवर चाहिए हमको। मिर्च और हल्दी डाल के हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें टमाटर की जो हमने प्यूरी बना के रखी है मिक्सी में, वो हम इसे में डालेंगे। टमाटर की ग्रेवी डालने के बाद इसको हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि हमारा मसाला जो है दानेदार नहीं हो जाता। दानेदार होने के बाद ही हम इसमें चने डाल। अब जो ये हमारा मसाला है दानेदार हो गया है। अब इस मसाले में मैं चना मसाला डालूँगी। चना मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैंने यहाँ एम डी एच का चना मसाला यूज़ किया है, जिसके मैंने दो चम्मच इसमें डाले हैं, जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा।
तो चना मसाला डालने के बाद इसमें मैं उबले हुए चने जो हैं थोड़े से डाल दूँगी। चने थोड़े से डाल के मैं उनको मैश कर दूँगी। मैश मैं इसलिए करूँगी ताकि जो हमारे चनों की ग्रेवी है वो थिक हो जाए, थोड़ी गाढ़ी हो जाए, जिससे कि वो खाने में काफ़ी टेस्टी लगे। तो इसमें ये दो चम्मच मैं चना मसाला डाल के इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसके बाद मैं इसमें चने डालूँगी। चने डालने के बाद आप जितना भी आपके पास चने बचे हुए हैं वो सारे के सारे आप कढ़ाई में डाल दीजिए और उसे कुछ देर के लिए उबालने के लिए छोड़ दीजिए। जब आपको लगे कि जितनी थिक आपको ग्रेवी चाहिए उतनी थिक आपकी ग्रेवी हो गई है तो आप जो है गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और आप अब ये चने ग्रेवी वाले रेडी हैं। अब आप इसको पराठे के साथ खाइए, चाहे पूड़ी के साथ खाइए, चाहे भटूरे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। मैंने इसके साथ पूरियाँ बनाई थी जो कि बहुत ही टेस्टी लग रहे थे चने उनके साथ। आप भी घर पे बनाइए।